हेलो गुड इवनिंग साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel cdp_queenhimashimam पर। मेरा नाम है रवि और आप मेरे साथ कर रहे हो अपनी हिंदी सीटेट के लिए पेडोलॉजी। आज हम शुरू करने जा रहे हैं हिंदी पेडोलॉजी क्वेश्चंस। देखते हैं कैसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं CTET Hindi pedagogy में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। आज का पहला प्रश्न है, रीमा ने तीसरी कक्षा में पढ़ने वाली रितिका की भाषा क्षमता, भाषा निष्पादन संबंधी क्रमिक प्रगति का ब्यौरा उसके अभिभावकों को दिया। रीमा ने उसके बाद में है डॉट डॉट के आधार पर यह जानकारी दी। आपको बताना है किस आधार पर जानकारी दी रीमा ने। तो आप लोग पढ़ेंगे ऑप्शन, क्या उसने अवलोकन किया या फिर पोर्टफोलियो के द्वारा, जांच के द्वारा या फिर लिखित परीक्षा के द्वारा। सभी लोग आंसर कर दें इसका। क्वेश्चन नंबर एक का आंसर करिए सभी लोग। तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पोर्टफोलियो जो होता है वो बच्चों के सभी प्रकार के कार्ड के रूप में प्रयोग किया जाता है, भाषा हो चाहे निष्पादन हो, कोई भी हो। देखते हैं अगला, इनमें से कौन सा भाषा आकलन में सबसे कम प्रभावी तरीका है? आपको बताना है भाषा आकलन का इनमें से सबसे कम प्रभावी तरीका कौन सा है। क्या वो कहानी कहना है या फिर कहानी लिखना है, घटना का वर्णन करना है या फिर सूत्रलेख करना है? आपको बताना है सबसे कम प्रभावी तरीका कौन सा है। सबसे कम प्रभावी तरीका इनमें से कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा श्रुतलेख, ये सबसे कम प्रभावी तरीका है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। जो लोग जुड़ चुके हैं क्लास पर सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कर शेयर कर दीजिए और जो लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल को Subscribe कर लीजिए। और आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना आज की ये हमारी हिंदी की पहली क्लास है भी सीटेट के लिए जो हम आपके लिए बनाने जा रहे हैं। अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो आप लोग इस क्लास को काफ़ी ज़्यादा शेयर करना और बताना कैसी लगी है, तो आपके लिए आगे की क्लासें लाई जाएंगी। अगला क्वेश्चन है, आकलन की प्रक्रिया में केवल बच्चे की क्षमता का आकलन नहीं होता है। क्या बोला जा रहा है कि जब आकलन की प्रक्रिया की जाती है तो उसमें केवल बच्चे की क्षमता का ही आकलन नहीं होता है, बल्कि शिक्षक की शिक्षा प्रक्रिया का भी आकलन होता है या विचार की, मतलब आपको कैसा लग रहा है, पूर्णता सही है, अंशता गलत है या फिर पूर्णता गलत है या फिर निराधार है। जब कोई आकलन की प्रक्रिया की जाती है तो केवल बच्चे की क्षमता का ही आकलन नहीं होता है, वहाँ पर शिक्षक की शिक्षा प्रक्रिया का भी आकलन होता है या विचार पूर्णतः कैसा है, सही है, कैसा है, सही हो जाएगा। क्योंकि कौन सा शिक्षक कैसे पढ़ा रहा है, बच्चों को कितना समझ में आ रहा है और बच्चे क्या सीख पा रहे हैं आपके पढ़ाने से। तो इसमें सिर्फ बच्चों का ही आकलन नहीं हो रहा है, आपकी शिक्षा की प्रक्रिया या फिर आपकी शिक्षा के तरीके का भी आकलन किया जा रहा है कि आप किस तरीके से पढ़ा रहे हैं बच्चों को, बच्चों को और कितना समझ में आ रहा है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा का आकलन करने का उद्देश्य है।
जो प्राथमिक स्तर होता है वहाँ पर बच्चे की भाषा का आकलन करने का उद्देश्य आपको बताना है क्या होता है। उसकी पठन क्षमता का आकलन, उसकी भाषा प्रयोग की क्षमता का आकलन, उसकी लेखन क्षमता का आकलन या फिर उसकी बोलने की कुशलता का आकलन। तो आपको इनमें से बताना है कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। प्राथमिक स्तर पर बच्चे की भाषा का आकलन करने का उद्देश्य होता है उसकी भाषा प्रयोग की क्षमता का आकलन। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। पहली कक्षा में डॉट डॉट भी लिखना के अंतर्गत आता है। पहली कक्षा में जब कोई विद्यार्थी जाता है तो इनमें से बताइए ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो लिखने के अंतर्गत आता है। क्या वाक्य लिखता है वो जाकर सीधे, या फिर सीधे शब्द लिखने लगता है, या फिर अक्षर बनाता है, या फिर चित्र बनाता है। ये दोनों तो काट दीजिए। अब बताइए इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। पहली कक्षा में बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही। जब पहली कक्षा में विद्यार्थी जाता है तो वहाँ पर चित्र बनाना भी लिखने के अंतर्गत आता है। जाते जाते कोई भी विद्यार्थी सीधे वाक्य लिखना नहीं सीख पाता, बल्कि वो पहले चित्र बनाना सीखता है, उसके बाद में धीरे धीरे अक्षर वो बनाने सीखने लगता है। तो सबसे पहले चित्र बनाना जो होगा वो भी लिखने के अंतर्गत आएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। प्राथमिक स्तर पर पढ़ना सीखने में सबसे कम महत्वपूर्ण है। प्राथमिक स्तर पर पढ़ना सीखने में सबसे कम महत्वपूर्ण है, आपको बताना है। अनुमान लगाना, संदर्भ संदर्भानुसार अर्थ, या फिर अक्षरों की पहचान, या फिर पढ़ने का उद्देश्य। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है आपको यह बताना है। क्वेश्चन नंबर छः का सभी लोग आंसर करेंगे एक बार। जो लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल को Subscribe कर लीजिए सीटेट की संपूर्ण तैयारी के लिए। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा? अक्षरों की पहचान इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका बिल्कुल सही आंसर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। भाषा अर्जन क्षमता किसके साथ संबंधित है आपको बताना है। भाषा अर्जन क्षमता किसके साथ संबंधित है? ऑप्शन देखिए और आंसर कर दीजिए सभी लोग इसका। भाषा अर्जन क्षमता किसके साथ संबंधित है? क्वेश्चन नंबर सात का आंसर करेंगे सभी लोग। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चामस्की। क्या हो जाएगा? चामस्की। देखते हैं अगला क्वेश्चन। प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में भाषा संबंधी कौन सा संसाधन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में भाषा संबंधी इनमें से कौन सा संसाधन सबसे महत्वपूर्ण है? कंप्यूटर, ये तो बिल्कुल नहीं होगा। बाल साहित्य या फिर समाचार पत्र या फिर टेलीविज़न, आपको बताना है इनमें से सबसे महत्वपूर्ण संसाधन कौन सा है प्राथमिक स्तर में। क्वेश्चन नंबर आठ का सभी लोग आंसर कर देंगे। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सबसे महत्वपूर्ण क्या हो जाएगा? बाल साहित्य। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन पढ़िए सभी लोग।
बच्चे अपनी मातृभाषा का प्रयोग करते हुए हिंदी भाषा की कक्षा में अपनी बात कहते हैं, यह बात डॉट डॉट है। आपको बताना है यहाँ पर क्या भरना है, स्वाभाविक है, निंदनीय है, विचारणीय है या फिर अनुचित है। क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर करिए सभी लोग। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लीजिए साथियों, अगर क्लास अच्छी लग रही है तो आप लोगों का इस क्लास के ऊपर विशेष प्यार की ज़रूरत है, आप लोग इसको शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा, उसके बाद में फिर आपकी ये क्लास चालू कर दी जाएगी। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वो क्या है, स्वाभाविक है। यह बात कैसी है, स्वाभाविक है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। भाषा शिक्षण का कार्य है भाषा विषयक जटिल आदतों का निर्माण करना, या कथन किसका है। भाषा शिक्षण का कार्य भाषा विषयक जटिल आदतों का निर्माण करना, आपको बताना है या कथन किसका है। क्वेश्चन नंबर दस का आंसर करेंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर दस का आंसर कर दीजिए एक बार। यह कथन किसका है साथियों, यह है रॉबर्ट लाडो का। किसका है, रॉबर्ट लाडो का कथन है। बेहतरीन तैयारी के लिए हर भाई हर बहन चैनल को Subscribe कर लें एक बार। जो लोग पुराने हैं वो लोग लाइक कर दीजिए और एक बार शेयर कर दें इस क्लास को। हिंदी भाषा के मौखिक व्यवहार में शब्दों के शुद्ध उच्चारण निर्भर करते हैं। आपको बताना है हिंदी भाषा के मौखिक व्यवहार में शब्दों के शुद्ध उच्चारण किस पर निर्भर करते हैं, बोलने बोलने में बल देने पर या फिर बोलने के सुर पर या फिर बोलने के अनुमान पर या फिर इन सभी पर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का हो जाएगा, ये सारे के सारे क्या हैं, सही हो जाएंगे, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही है। चलते अगले क्वेश्चन पर। भाषा शिक्षण के दौरान अध्यापक द्वारा कक्षा में किए गए व्यक्तिक वाचन को कहते हैं। जब कोई शिक्षक अपनी क्लास में बच्चों को पढ़ा रहा था पढ़ा रहा होता है, उस समय उसके द्वारा दी गई क्लास को क्या कहा जाता है, आपको बताना है। सामूहिक वाचन, आदर्श वाचन, अनुकरण वाचन या फिर सस्वर वाचन। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या कहते हैं उसको है, आदर्श वाचन कहा जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। भाषा शिक्षण के दौरान शुद्ध एवं स्पष्ट बोलने की योग्यता मिलती है। आपको बताना है भाषा शिक्षण के दौरान शुद्ध एवं स्पष्ट बोलने की योग्यता मिलती है कठिन निवारण द्वारा, विषय वस्तु विश्लेषण द्वारा, उच्चारण संशोधन द्वारा या फिर वाचन द्वारा। क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर करिए सभी लोग। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, किसके द्वारा, वाचन के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। भाषा शिक्षण के दौरान गद्य शिक्षण की विधि क्या है, आपको बताना है। भाषा शिक्षण के दौरान गद्य शिक्षण की विधि क्या है। सभी लोग बताएंगे कमेंट बॉक्स में आपको आज की हिंदी की क्लास कैसी लग रही है। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो शेयर करेंगे सभी लोग एक बार। क्लास खत्म होने के बाद शेयर करेंगे सभी लोग इसको एक बार, ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइक करेंगे।
देखिए इसका क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर चौदह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, अर्थबोध विधि। क्या हो जाएगी, अर्थबोध विधि। देखते हैं अगला क्वेश्चन। बहुभाषिकता हमारी पहचान भी है और हमारी डॉट डॉट व डॉट डॉट का अभिन्न अंग है। आपको बताना है बहुभाषिकता हमारी पहचान के साथ हमारी डॉट डॉट व उसके बाद में फिर से डॉट लगा है का अभिन्न अंग है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। सबसे पहले भरना सभ्यता व संस्कृत का अभिन्न अंग है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। प्राथमिक स्तर के पाठ्य पुस्तकों में कार्टून, भाषण, विज्ञापन आदि बच्चों के भाषा क्षमता विकास में डॉट डॉट हैं। आपको बताना है यहाँ पे क्या भरना है। प्राथमिक स्तर के पाठ्य पुस्तकों में कार्टून, भाषण, विज्ञापन आदि बच्चों के भाषा क्षमता, भाषा जो क्षमता होती है उसके विकास में डॉट डॉट हैं। तो आपको बताना है क्या भरना है, सहायक, बाधक, निरर्थक या फिर अनुपयोगी। कौन सा ऑप्शन आपको लग रहा है कि यहाँ पर सही हो जाएगा? तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्या हो जाएगा, सहायक। चलते अगले क्वेश्चन पर। पांचवी कक्षा की सुहानी पांचों, किन्हें, आंखें, दोनों आदि शब्द लिखती है। कौन कौन से शब्द इसने लिखा है? पांचों, किन्हें, आंखें, दोनों, ये शब्द लिखे हैं। आप सुहानी के लेखन क्षमता के बारे में क्या कहेंगे? सुहानी ने, जो कि कक्षा पाँच की लड़की है, उसने ये शब्द लिखे हैं, पांचों, किन्हें, आंखें, दोनों। तो आप बताइए कि आप सुहानी के लेखन क्षमता के बारे में क्या कहेंगे? वह अनुनासिक चिन्ह का प्रयोग बिल्कुल नहीं करती है, या फिर वह अनुनासिक चिन्ह के प्रयोग के प्रति सजग है, या फिर वह अनुनासिक चिन्ह के प्रयोग के प्रति लापरवाह है। चौथा क्वेश्चन है, वह अनुनासिक चिन्ह के नियम का अति सामान्यकरण करती है। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वह अनुनासिक चिन्ह के नियम का अति सामान्यकरण करती है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलते अगले क्वेश्चन पर। विद्यालय में भाषा शिक्षण के लिए कोई कार्यक्रम शुरू करते समय सबसे महत्वपूर्ण है। आपको बताना है विद्यालय में जब कोई कार्यक्रम हो रहा हो भाषा शिक्षण का, तो उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या हो जाएगा? ऑप्शन देखिए और आंसर करिए सभी लोग। उसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बच्चे की सहज भाषीय क्षमता को पहचानना सबसे महत्वपूर्ण हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। कई बार बच्चे जब स्कूल आते हैं तो दो या तीन भाषाओं को उसके बाद है डॉट डॉट और बोलने की क्षमता से लेस होते हैं। जब बच्चे स्कूल जाते हैं तो कई बार क्या होता है, दो या तीन भाषाओं को डॉट डॉट और बोलने की क्षमता से लेस होते हैं। आपको बताना है इसमें क्या भरना है, पढ़ने, लिखने, रटने या फिर समझने।
शुरू में कोई बच्चा जब जाता है, मान लीजिए नर्स, नर्सरी में गया, फिर कक्षा एक की क्लास में गया, मान लीजिए एक में गया बच्चा, तो वहाँ पर क्या वो पढ़ने लग जाता है तीन भाषाएं, या फिर लिखने लग जाता है, रटने लग जाता है, क्या करता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वो दो तीन भाषाओं के क्या होता है, समझने से लेस होता है। अगर आप उसको इशारे से बताएंगे तो वो भाषाओं को समझ लेता है। आगे चलते हैं। किसी विषय को सीखने का मतलब है उसकी डॉट डॉट को सीखना, उसकी, उसके बाद फिर से है डॉट को सीखना। तो बताइए इन दोनों जगहों पर क्या भरना है। क्वेश्चन एक बार और आप लोग पढ़ेंगे, उसके बाद आंसर देखिए और बताइए इनमें कौन सा आंसर सही है। नीचे ऑप्शन में से कौन सा आंसर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अवधारणाओं और विषय वस्तु भरनी आपको है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। संरचनात्मक पद्धति में कौन से कार्य को भाषा शिक्षण का आधार बनाया जाना चाहिए? संरचनात्मक पद्धति में कौन से कार्य को भाषा शिक्षण का आधार बनाया जाना चाहिए? आपको बताना है मौखिक, लिखित, प्रयोगात्मक या फिर रचनात्मक। क्वेश्चन नंबर इक्कीस का सभी लोग आंसर करेंगे एक बार। सभी लोग क्लास को शेयर कर दें साथियों, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है जब एक वीडियो बनती है दस से पंद्रह मिनट की, कम से कम दो घंटे का टाइम लगाना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। आप लोगों को सिर्फ क्लास को शेयर करने के लिए बोलते हैं, आप लोग शेयर कर दिया करें क्लास को, क्योंकि नोटिफिकेशन सभी के पास नहीं पहुंच पाती, इसीलिए क्लास को शेयर कर दें सभी लोग एक बार। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शिक्षण का आधार बनाया जा सकता है किसको? मौखिक। आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं। भाषा में आकलन करते समय आप किसे सबसे कम महत्व देंगे? आपको बताना है इनमें से किस चीज़ को आप भाषा में आकलन करते समय कम महत्व देंगे। क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर करिए सभी लोग। क्या वो परिचर्चा हो जाएगा या फिर सृजनात्मक लेखन हो जाएगा, प्रश्नों के उत्तर लिखना या फिर प्रश्नों का निर्माण करना? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रश्नों का निर्माण करना बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन। किस विधा के शिक्षण के समय आप मौन पठन को महत्व देंगे? इसमें से ऐसी कौन सी विधा है जिसको आप मौन शिक्षण के रूप में महत्व देना चाहेंगे? क्या कविता को मौन रूप से पढ़ सकते हैं आप, पढ़ा सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। एकांकी यह भी नहीं। लेकिन जब निबंध लिखना हो तब क्या कर सकते हो आप? मौन पठन को महत्व दे सकते हो, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। बच्चों के लिखित कार्य के आकलन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। जब बच्चे लिखित कार्य कर रहे हों उसके आकलन के लिए इनमें से सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है आपको यह बताना है। वर्तनी, वाक्य विन्यास, तत्सम शब्दों का प्रयोग या फिर अभिव्यक्ति विचार। क्वेश्चन नंबर चौबीस का सभी लोग आंसर करेंगे।
इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही है ये। अभिव्यक्ति का विचार जो है बच्चों के लिखित कार्य के आकलन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है या फिर रहता है। भाषा प्रयोग की कुशलता संभव है, आपको बताना है। भाषा प्रयोग की कुशलता संभव है भाषा की पाठ्य पुस्तक पढ़ने से या फिर अधिक से अधिक भाषा प्रयोग से, केवल भाषा सुनने से, केवल साहित्य पढ़ने से। भाषा प्रयोग की कुशलता किस चीज़ पर संभव होती है आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का सभी लोग आंसर कर दीजिए साथियों, एक बार सभी लोग आंसर कर दें। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अधिक से अधिक जो है भाषा प्रयोग से क्या होता है, भाषा प्रयोग की कुशलता संभव है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना कि आज की हमारी क्लास आपको कैसे लगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो खत्म होने के बाद सभी लोग एक बार क्लास को शेयर करेंगे अपने साथियों के पास, अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर। तो आप लोग ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में आपके पच्चीस में से कितने आंसर सही निकल रहे हैं, और बताना आपको अगली क्लास कब से चाहिए, लगातार चाहिए या फिर छोड़ छोड़ के चाहिए, जैसे आप बताएंगे उस तरीके से आपकी क्लास बना दी जाएंगी। धन्यवाद, बाय बाय।